चाहे व्यक्ति हो, समाज हो या राष्ट्र हो, वह इस बात के लिए आश्वस्त होना चाहिए कि उसकी थाली में रोटियां रहें, अर्थात भोजन की उपलब्धता सुनिश्चित होना चाहिए, होनी चाहिए, यानी खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित हो। क्योंकि जब तक खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित नहीं होती है, कोई भी समाज, कोई भी राष्ट्र अपने विकास के ताने बाने नहीं बुन सकता। तो दोस्तों, अभिवादन स्वीकार करें लोकेश त्रिपाठी की तरफ से। आज हम चर्चा करेंगे इसी खाद्य सुरक्षा पर कि आखिर इस खाद्य सुरक्षा के असली मायने क्या है, या खाद्य सुरक्षा जरूरी क्यों है, या खाद्य सुरक्षा देती क्या है, और साथ-साथ विशेष करके हमारे देश में इस खाद्य सुरक्षा की शुरुआत कहां से हुई, आज हम खाद्य सुरक्षा पर क्या-क्या कर रहे हैं। तो आइए चलते हैं food security की ओर, खाद्य सुरक्षा की ओर। जब हम बात करते हैं कि आखिर इस खाद्य सुरक्षा के अर्थ क्या है, क्या है अर्थ, तो खाद्य सुरक्षा का जो सबसे सारगर्भित, सबसे गहरे अर्थ वाला जो अर्थ निकलता है वो ये है कि सभी लोगों के लिए सदैव भोजन की उपलब्धता, पहुंच और उसे प्राप्त करने का सामर्थ्य ही खाद्य सुरक्षा है। और इसमें जो गौर करने वाली बात है वो ये है सभी लोगों के लिए, यानी किसी भी समाज के, किसी भी देश के सभी लोगों के लिए हमेशा भोजन उपलब्ध होना चाहिए। उस भोजन तक हमें लोगों की पहुंच होनी चाहिए और उस भोजन को खरीदने का या प्राप्त करने का सामर्थ्य हो। <coughs> यहां सभी लोगों से तात्पर्य संपूर्ण जनसंख्या से है, यानी राष्ट्र हमेशा इस बात के लिए तैयार होना चाहिए कि वह अपने समस्त नागरिकों को भोजन उपलब्ध करा देगा, अपने समस्त नागरिकों तक भोजन पहुंचा देगा और एक ऐसी अर्थव्यवस्था की संरचना करेगा ताकि सभी लोगों को या सभी लोगों के पास इतनी सामर्थ्य हो वो भोजन खरीद सके, वो भोजन प्राप्त कर सके। लेकिन यहां इसके एक विशेष मायने भी निकलते हैं। इन सभी लोगों में कमजोर लोगों पर विशेष प्रयास किया, अर्थात कुल मिला जुला करके बात यह निकल करके आती है कि भोजन उपलब्ध होना चाहिए, अनाज उपलब्ध होना चाहिए, उस भोजन तक सबकी पहुंच होनी चाहिए और सबकी इतनी सामर्थ्य होनी चाहिए कि उस भोजन को प्राप्त कर सके। यही खाद्य सुरक्षा है। इसलिए खाद्य सुरक्षा महज दो जून की रोटी नहीं है, इसके बाद भी।
बात कुछ और क्या है वह भी आपको समझाते हैं। थोड़ी सी बात इसी खाद्य सुरक्षा पर कही थी विश्व विकास रिपोर्ट ने 1986 में। 1986 में विश्व विकास रिपोर्ट ने खाद्य सुरक्षा पर जोर देते हुए उसे परिभाषित करने का प्रयास किया और विश्व विकास रिपोर्ट में लिखा गया कि सभी लोग व्यक्तियों के लिए हर समय सक्रिय एवं स्वस्थ जीवन के लिए पर्याप्त पोषण युक्त भोजन की उपलब्धि ही खाद्य सुरक्षा है। विश्व विकास रिपोर्ट तो यही बात कहती है कि दुनिया के सभी लोगों के लिए, किसी राष्ट्र के सभी लोगों के लिए <coughs> हर समय पर्याप्त पोषण से युक्त भोजन अगर उपलब्ध है तो खाद्य सुरक्षा, बस यही खाद्य सुरक्षा। थोड़ा सा हम जब खाद्य सुरक्षा को और आगे ले जाते हैं तो हमने अभी एक जिक्र किया कि खाद्य सुरक्षा महज दो जून की रोटी नहीं है, बल्कि खाद्य सुरक्षा एक मुकम्मल सिद्धांत है। और इस मुकम्मल सिद्धांत तक पहुंचने के लिए इसके तीन आयाम जरूरी हैं। यानी खाद्य सुरक्षा तभी उपलब्ध हो सकती है जब उसके तीन आयामों पर काम किया जाए। और ये तीन आयाम है पहुंच, खाद्य उपलब्धता और सामर्थ्य। ये तीन आयाम है पहुंच, खाद्य उपलब्धता और सामर्थ्य। जब इन तीनों आयामों पर व्यापक तरीके से कार्य होता है तब जाकर के नागरिक को खाद्य सुरक्षा उपलब्ध होती है। तो आप कहोगे इन तीनों आयामों के मतलब क्या है, इन तीनों आयामों के मायने क्या है? तो जो पहला आयाम है पहुंच, इस पहुंच से तात्पर्य यह है कि हमें ऐसा तंत्र बनाना होगा, हमें ऐसा सिस्टम बनाना होगा कि प्रत्येक व्यक्ति को, हर एक नागरिक को खाद्य पदार्थ मिलता रहे, या यूं कहिए कि खाद्य पदार्थों तक उसकी आसान पहुंच हो। मान लीजिए किसी गांव को आप राशन दे रहे हैं और राशन की दुकान गांव से 15 किलोमीटर दूर खोल दी, तो गरीब आदमी 15 किलोमीटर दूर जब राशन लेने जाएगा तो एक दिन वो मजदूरी नहीं करेगा, दो दिन वो मजदूरी नहीं करेगा, तो कई लोग राशन लेने नहीं जा पाए। इसलिए आप देखते होंगे सरकारी राशन की दुकानें हर पंचायत में खोली। राशन, अनाज या खाद्यान्न होना ही जरूरी नहीं है।
जहां खाद्यान्न का वितरण हो रहा हो या जिस तंत्र से आप खाद्यान्न लोगों तक पहुंचा रहे हो, लोगों की बड़ी आसान पहुंच होनी चाहिए ताकि गरीब से गरीब, कमजोर से कमजोर, निरक्षर से भी निरक्षर, <clears throat> दीनहीन व्यक्ति भी खाद्यान्न तक पहुंच पाए, वो खाद्यान्न प्राप्त कर पाए, उसकी थाली तक भोजन जा पाए। क्योंकि खाद्य सुरक्षा के जो असली मायने हैं वो यही है कि खाद्य सुरक्षा तब जीवंत हो उठती है जब वो सबसे कमजोर व्यक्ति की थाली में पहुंचती है, सबसे गरीब व्यक्ति की थाली। क्योंकि मजबूत और अमीर तो खुद ही पहुंच जाता है। समझना इस बात को। इसलिए अगर, अगर हमें खाद्य सुरक्षा को जीवंत करना है, खाद्य सुरक्षा को धरातल पर उतारना है, खाद्य सुरक्षा को एक एक व्यक्ति तक ले जाना हो, तो ऐसा तंत्र रचना होगा कि कमजोर से कमजोर व्यक्ति भी, दीनहीन भी, वो दरिद्र नारायण भी खाद्य पदार्थों तक आसानी से पहुंचे, या यूं कहिए कि खाद्य पदार्थ भी उस दीनहीन तक, उस दरिद्र नारायण तक आसानी से। तो पहला आयाम है पहुंच। दूसरा आयाम है खाद्य उपलब्धता। खाद्य उपलब्धता का संबंध सीधा साधा भंडारण से है, अर्थात किसी देश के पास कितना बड़ा अनाज का भंडार है यह भी खाद्य सुरक्षा के लिए जरूरी है। क्योंकि भैया आप तंत्र से अनाज तभी तो पहुंचाओगे जब आपके गोदाम लबालब भरे होंगे। अगर आपके गोदामों में अनाज ही नहीं होगा तो लोगों तक पहुंचाओगे कैसे? इसीलिए जितनी जरूरी पहुंच का तंत्र तैयार करना है, उतना ही जरूरी यह है कि आपके पास पर्याप्त अनाज का भंडार होना चाहिए, अन्न, अन्न भंडार होना चाहिए, ताकि आप अपने नागरिकों तक अनाज पहुंचे। और तीसरा है सामर्थ्य। तीसरा आयाम है सामर्थ्य, यानी लोगों की क्रय क्षमता इतनी होनी चाहिए कि वे आसानी से खाद्यान्नों को खरीद सकें। उनकी सामर्थ्य होनी चाहिए खरीदारी की। यहां सामर्थ्य से तात्पर्य है या तो लोग इतने धनी हो जाएं कि आप जिस कीमत पर अनाज दे रहे हैं वो खरीद लें, एक बात तो हो सकती है, या तो आप अनाज इतना सस्ता कर दें गरीब से गरीब आदमी। आपने कभी गौर किया होगा, हम पिछले पीडीएस में पढ़ाए थे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, कि अंत्योदय अन्न योजना के तहत मुफ्त अनाज है।
एकदम प्रतीकात्मक कीमत पर मिलते हैं सब। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत तो प्रतीकात्मक कीमत भी नहीं ली जाती है। खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत तो चावल तीन रुपया किलो, गेहूं दो रुपया किलो, मोटे अनाज एक रुपया किलो। कई अन्य योजनाओं में मुफ्त अनाज भी है। ये प्रतीकात्मक कीमत क्यों रखी जाती है? ताकि सामर्थ्य की शर्त को हम पूरा कर सके। हम कह रहे हैं ना कि हर व्यक्ति की सामर्थ्य होनी चाहिए वह खाद्यान्न ले सके। तो कैसे होगी हर व्यक्ति की सामर्थ्य? दो ही तरीके से हो सकती है, या तो हर व्यक्ति कितना धनी हो जाए कि मार्केट कीमत प्राइस पर खरीद सके, या हम खाद्यान्न इतने सस्ते कर दें गरीब से गरीब, कमजोर से कमजोर व्यक्ति भी खरीद सके, फिर प्रतीकात्मक कीमत लें। इसे कहते हैं सामर्थ्य। यानी खाद्य सुरक्षा सिर्फ दो जून की रोटी नहीं है। खाद्य सुरक्षा एक तंत्र रचती है, जिस तंत्र की तीन विशेषताएं होती हैं: पहुंच, खाद्य उपलब्धता और सामर्थ्य। आप देखेंगे पूरा का पूरा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पीडीएस, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जो पिछली वीडियो में हमने आपको समझाया, जो लोग ना देखे होंगे देख लेंगे। वो क्या है? पीडीएस के तहत वो तंत्र ही तो रचे जाते हैं जिसके तहत लोगों तक खाना खाद्यान्न पहुंचे। खाद्य उपलब्धता हमने आपको बताया था कि कैसे देश एमएसपी पर अनाज की खरीदारी करता है, अपने गोदामों में ले ले जा करके रखता है, एफसीआई के गोदामों में। किस लिए? ताकि खाद्य उपलब्धता सुनिश्चित रहे। अनाज सस्ते दिए जाते हैं, प्रतीकात्मक कीमत पर दिए जाते हैं, मुफ्त में दिए जाते हैं। क्यों? ताकि सबकी सामर्थ्य हो। और यही तीनों आयाम मिलकर के खाद्य सुरक्षा को मुकम्मल बनाते हैं, मानवीय बनाते हैं, जीवंत बनाते हैं, लोकतांत्रिक बनाते हैं, कल्याणकारी बनाते हैं। कोई देश कितना कल्याणकारी है, कोई लोकतंत्र कितना जीवंत है, किसी देश की व्यवस्थाएं कितनी मानवीय चेहरों से युक्त हैं, इस बात का जो सबसे बड़ा पैमाना है वह यही है कि वह देश अपने food security के आयामों को कितनी बेहतरी से धरातल पर उतार रहा है। अगर उस देश ने ऐसा तंत्र बना लिया है जिससे सबके खाद्यान्नों तक आसानी से पहुंच हो जा रही है, गरीब से गरीब व्यक्ति की भी, दरिद्र नारायण जिसे हमने कहा, उसकी भी खाद्यान्नों तक पहुंच हो जा रही है। अगर देश ने ऐसे गोदाम बना लिए हैं, देश ने ऐसी कृषि व्यवस्था स्थापित कर ली है कि उसकी गोदाम अनाजों से लबालब भरे हुए हैं, देश प्रतीकात्मक कीमत पर ही सबको खाद्यान्न उपलब्ध करा रहा, दे रहा है, तो इसका मतलब उसका लोकतंत्र मानवीय चेहरे वाला लोक।
उसकी व्यवस्था मानवीय चेहरे वाली। इसलिए खाद्य सुरक्षा कहते हैं कि पैमाना है, लिटमस टेस्ट है, कोई देश कल्याण के रास्ते पर कितना चले। तो यह है खाद्य सुरक्षा की परिभाषाएं। अब हम देखते हैं कि भारत में खाद्य सुरक्षा के लिए क्या-क्या किया जा रहा है। भारत में खाद्य सुरक्षा की शुरुआत 1970 के दशक से होती है। आप कहोगे 1970 के दशक से ही क्यों हुई भैया, 1947 में क्यों नहीं कर दिए? तो आपको याद होगा कि भारत के पास अनाज थे नहीं, वो अमेरिका से मंगाता था, वो भी दान का अनाज था, सड़ा हुआ अनाज था, पीएल 480 के समझौते के तहत आता था, दान में मिलता था। सार्वजनिक वितरण प्रणाली वाले वीडियो में हमने आपको बताया। 1965 के बाद देश हरित क्रांति की ओर जाता है। 70 आते आते 70 के दशक में हरित क्रांति के पहले चरण के परिणाम सामने आ जाते हैं और धीरे धीरे हम खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ते हैं। और जो हम खाद्यान्न में आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ते हैं, क्यों देश धीरे धीरे उस तंत्र की रचना करने लगता है जिससे नागरिकों को खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराए। हमने आपको यह भी पिछले ही वीडियो में बताया है कि एक तरफ उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ के पहले से ही भारत में हरित क्रांति की शुरुआत की तैयारियां की जा रही है पैंसठ के आसपास, तो दूसरी तरफ उसी पैंसठ के आसपास एफसीआई की स्थापना की जा रही है, क्योंकि किस अन्नदाता अनाज उपजाएगा तो एफसीआई अन्नदाता से अनाज खरीदेगी, अपने गोदामों में रखेगी, लोगों तक ले जाएगी। तो 70 के दशक से शुरुआत ही यही हुई, क्योंकि सत्तर के दशक में ही आकर के हम खाद्यान्न में आत्मनिर्भर। तो पहले पीडीएस प्रणाली लाई गई खाद्य सुरक्षा के लिए, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लाया गया, यानी सार्वजनिक वितरण प्रणाली लाई गई। उसके बाद समेकित बाल विकास सेवाएं लाई गई, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस लाई गई। फिर मध्याह्न भोजन योजना आती है, मिड डे मील प्रोग्राम आता है, और 2013 में आकर के नेशनल food security एक्ट, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम आता है। और ये चारों मिलकर के भारत में खाद्य सुरक्षा को एक मुकम्मल आयाम दे देती। यानी पहले पीडीएस आई, फिर आईसीडीएस आया, फिर एमडीएम आया, फिर एनएफएसए आया, और आज ये तीनों ये चारों चल रहे हैं। अपनी तमाम कमजोरियों के बावजूद ये चारों बड़े सफल और सक्सेस रूप से चल रहे हैं। यानी हम कह सकते हैं कि इन्हीं चार कार्यक्रमों, ये इन्हें यही चार कार्यक्रमों के सहारे भारत अपनी खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित कर रहा है।
और गर्व की बात है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा खाद्य सुरक्षा का कार्यक्रम आज। जी हां, फिर से सुनिए, गौर से सुनिए, भारत दुनिया का सबसे बड़ा खाद्य सुरक्षा का कार्यक्रम चला। यूरोप अमेरिका की मिलाकर के जितनी जनसंख्या नहीं है, उससे अधिक जनसंख्या को भारत अपने खाद्य सुरक्षा प्रोग्राम के तहत मुफ्त का अनाज दे रहा है, प्रतीकात्मक कीमतों पर अनाज दे रहा है, गरीब की थाली तक भोजन ले जा रहा है। तो अगर भारत में खाद्य सुरक्षा को समझना है तो इन चार प्रोग्रामों को आपको अच्छी तरह से समझना होगा। अब आइए थोड़ा एग्जाम के नजरिए की बात करते हैं। जब भी खाद्य सुरक्षा पर लिखना होगा इन चारों पर थोड़ी थोड़ी बातें लिखनी होगी। अब हमने इस वीडियो के पिछला वीडियो, ये जो आपको आज मिल रहा है, इसके पिछला जो वीडियो है वो पीडीएस सिस्टम पर पूरा का पूरा बनाया हुआ है। पिछले सैटरडे को गया था, जो लोग, आप लोग सारे लोग देखे ही होंगे, जो लोग नहीं देखे हैं उस पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली वाले वीडियो को आराम से देख लीजिए। यानी हम कह सकते हैं कि हम सार्वजनिक वितरण प्रणाली इन चार प्रोग्रामों में पढ़ चुके हैं, अब उसको पढ़ने की जरूरत नहीं। तो आज हम चर्चा इन तीन पर करेंगे। इस पर हमने विस्तार से तकरीबन सवा घंटे का या डेढ़ घंटे का एक वीडियो आपको दिया हुआ है, तो इस पर दोबारा बात करने की जरूरत नहीं है। जो रेगुलर पढ़ते हो तो जान ही रहे हैं, जो नहीं पढ़ते हो जान लीजिए, प्लेलिस्ट में जाइए, इसके पहले वाला वीडियो ही सार्वजनिक वितरण प्रणाली पर है। तो इन तीन पर बात करते हैं, आईसीडीएस पर बात करते हैं, एमडीएम पर बात करते हो और नेशनल food security एक्ट पर बात करते हैं। तो कहानी आईसीडीएस की, समेकित बाल विकास सेवाएं, 1975 में इसकी शुरुआत होती। थोड़ा सा इस पर एक बात करते हैं, इसके कुछ राजनीतिक कारण भी रहे। समेकित बाल विकास सेवाएं, एक बात हमेशा याद रखिएगा, भारत में गरीबी ब्रिटिश शासन की नीतियों का परिणाम थी, ये सच है। इसलिए जो आजादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी वो राजनीति के मोर्चे पर न्याय, समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व की लड़ाई थी, लेकिन जीवन के मोर्चे पर वो भूख के खिलाफ लड़ाई थी।
1970 का जो दौर आता है तब तक भारत धीरे-धीरे अपनी स्थितियां ऐसी मजबूत कर चुका था कि वह गरीबी पर सीधा और धारधार आक्रमण करे। और जब तक गरीबी पर सीधा और धारधार आक्रमण नहीं किया जाते, आजादी वास्तविक रूप से धरातल पर नहीं होती। जब पहली पंचवर्षीय योजना लाई गई, दूसरी पंचवर्षीय योजना लाई गई, दूसरी पंचवर्षीय योजना में नेहरू महालनोबिस मॉडल लाया गया, ट्रिकल डाउन थियरी लाई गई और कहा गया कि ग्रोथ होगा, विकास होगा, विकास छन छन करके नीचे पहुंचेगा, गरीबी भी दूर होगी। कुछ हद तक ये हुआ भी, लेकिन पूरा नहीं हुआ, क्योंकि विकास जब तक छन छन करके नीचे पहुंचता तब तक हमारी पॉपुलेशन बहुत बढ़ गई, गरीबों की संख्या बहुत बढ़ गई। अब ये बेचारा छन छन के आया हुआ विकास कितने लोगों को गरीबी के बाहर से। साथ ही साथ आप राजनीति के मोर्चे पर जाओगे तो ये वो दौर है जब भारत की राजनीति में या तो आप इंदिरा गांधी के पक्ष में थे या इंदिरा गांधी के खिलाफ थे। एक वर्ग कहता था कि वो गूंगी गुड़िया है, तो दूसरा कहता था इंदिरा इज इंडिया। चुनाव में एक तरफ नारा लगाया जाता था इंदिरा हटाओ, तो दूसरी तरफ इंदिरा गांधी आकर के कहती थी, वे कहते हैं इंदिरा हटाओ, मैं कहती हूं गरीबी हटाओ। यानी गरीबी हटाना राजनीति के केंद्र में आ। तो यहां यह तय किया गया 1975 आते आते कि हम एक ऐसा प्रोग्राम लेकर के आते हैं जो बच्चों का और गर्भवती महिलाएं तथा दूध पिलाती महिलाओं का समन्वित विकास का, यानी एक ऐसे प्रोग्राम का ताना बाना रचा गया जो फोकस था हमारी प्रेग्नेंट मदर पर, हमारी गर्भवती माताओं पर, हमारी स्तनपान कराती माताओं पर, हमारे छोटे-छोटे बच्चों पर। और माना गया कि इनका समन्वित विकास करेंगे तो ही गरीबी से बाहर निकले। और एक अम्ब्रेला प्रोग्राम के तहत समन्वित बाल विकास सेवाओं की शुरू की गई। अम्ब्रेला प्रोग्राम उस प्रोग्राम को कहते हैं कि जब किसी भी एक योजना के तहत ढेर सारी योजनाएं होती हैं तो उस योजना को हम अम्ब्रेला प्रोग्राम कहते हैं। तो एक अम्ब्रेला प्रोग्राम के तहत भारत में समेकित बाल विकास सेवाओं की शुरुआत की गई, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस की शुरुआत की गई 1975 में। इसके उद्देश्य थे कि 6 वर्ष तक के बच्चों के पोषण और स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार करना, क्योंकि जो ये 6 वर्ष तक के बच्चे होते हैं ना, अगर इनका ही पोषण और स्वास्थ्य खराब हो जाएगा तो ये स्वस्थ नागरिक नहीं बन पाएंगे, ये स्वस्थ युवा नहीं बन पाएंगे, फिर न बेहतर शिक्षा ले पाएंगे, न बेहतर अपनी भीतर उत्पादकता भर पाएंगे। तो लक्ष्य रखा गया कि जो छह बरस के बच्चे हैं इनके पोषण और स्वास्थ्य की स्थिति में सुधार किया जाए। दूसरा लक्ष्य रखा गया, दूसरे उद्देश्य तय किया गया कि जो बच्चे हैं उन बच्चों के उचित मनोवैज्ञानिक, सामाजिक और शारीरिक विकास की नींव रखी जाए। कुछ ऐसा किया जाए जिससे बच्चों का उचित मनोवैज्ञानिक, सामाजिक और शारीरिक विकास हो। साथ साथ भारत में मृत्यु दर को, रुग्णता को, कुपोषण को और स्कूल छोड़ने की घटनाओं पर रोक लगाई जाए। ये सारे उद्देश्य समेकित बाल विकास सेवा के तय किए गए। अगला उद्देश्य रखा गया कि भारत माता में उचित पोषण और स्वास्थ्य शिक्षा पहुंचाई जाए, क्योंकि जब माता में को हम उचित पोषण और स्वास्थ्य शिक्षा देंगे तो माता जब पोषण और स्वास्थ्य के बारे में जागरूक होगी तो बच्चों के भी जो पोषण और स्वास्थ्य देखभाल की क्षमता है वह बढ़ेगी। माता को महत्व पता होगा यदि स्वास्थ्य और पोषण का, तो स्वास्थ्य और पोषण बच्चों में पहुंचेगा। साथ साथ यह भी तय किया गया कि जो हमारी किशोर लड़कियां हैं, जो 11 बरस से लेकर के 15-16 बरस के बीच की बच्चियां हैं, उनको भी हम सुविधा प्रदान करें, उनको भी हम शिक्षित बनाएं, उनको भी हम सशक्त बनाएं, ताकि यही हमारी किशोर बच्चियां आगे चल करके एक आत्मनिर्भर और जागरूक समाज की स्थापना की। साथ साथ यह भी समन्वित बाल विकास सेवा में तय किया गया कि इन सारे कार्यक्रमों को धरातल पर उतारने के लिए, यानी यूं कहिए कि बाल विकास को बढ़ावा देने के लिए, बच्चों के संपूर्ण विकास को बढ़ावा देने के लिए भारत के जितने विभाग हैं उन विभागों के बीच जितनी नीतियां और कार्यक्रम चल रही हैं उनमें समन्वय स्थापित करना भी, उनको प्रभावी तरीके से लागू करना भी इसी आईसीडीएस के तहत रखा गया। यानी कितने विराट और भव्य उद्देश्यों के साथ आईसीडीएस को लाया गया। किसी भी कार्यक्रम की विराटता और भव्यता तो इस बात से तय होती है कि वह कार्यक्रम अपने बच्चों के लिए कितना समर्पित है, अपनी माताओं के लिए कितना समर्पित है, अपनी किशोरियों बच्चियों के लिए कितना समर्पित है। याद रखिएगा, किसी भी व्यक्ति, समाज और राष्ट्र का जब भी आप मूल्यांकन कीजिएगा तो ध्यान रखिएगा वह अपने माताओं के प्रति, अपनी बच्चियों के प्रति, अपने बच्चों के प्रति कितना मानवीय है, कितना कल्याणकारी।
तो इतने उद्देश्यों के साथ आईसीडीएस लाई गई, समन्वित बाल विकास सेवा लाई गई। हमने आपको कहा कि ये जो समन्वित बाल विकास सेवा है, जो आईसीडीएस है, यह एक अम्ब्रेला प्रोग्राम था, यानी इसके तहत ढेर सारी योजनाएं थी। समय समय पर ढेर सारी योजनाएं जुड़ती रही, समय समय पर ढेर सारी योजनाएं निकलती रही। अगर हम आज की बात करें तो इस आईडी आईसीडीएस के तहत छह योजनाएं चल रही हैं, जिसमें पहली है आंगनबाड़ी सेवा योजना, दूसरी है प्रधानमंत्री मातृवंदन योजना, तीसरी है राष्ट्रीय क्रेच या शिशु गृह योजना, चौथी है किशोरियों के लिए योजना, पांचवी है बाल संरक्षण योजना, छठी है पोषण अभियान। छोटी छोटी इसके अलावा भी कई योजनाएं हैं, लेकिन मुख्य रूप से आईसीडीएस के तहत यही सारी योजनाएं। आईसीडीएस को लोकप्रिय रूप से आंगनबाड़ी योजना भी कहा जाता है, क्योंकि ये तो अभी हाल में जुड़ी हुई है। प्रधानमंत्री मातृवंदन योजना, क्रेच योजना, किशोरियों के लिए योजना, बाल संरक्षण योजना, पोषण अभियान अभी हाल में जोड़ा गया है। सबसे पहले आईसीडीएस के तहत जो योजना आई थी वो आंगनबाड़ी सेवा योजना ही थी। और साथ साथ आईसीडीएस को जब पंचायतों में लागू करना शुरू किया गया तो यह कहा गया कि पंचायतों में लागू करने के लिए सेंटर कहां खोले जाएंगे, तो जो जो सेंटर खोले गए उन्हें आंगनबाड़ी नाम दिया गया, यानी जहां से आईसीडीएस को लागू करना था उन्हें आंगनबाड़ी कहा गया। इसीलिए आईसीडीएस का लोकप्रिय नाम आंगनबाड़ी भी है। आपके गांव में आंगनबाड़ी दिखती होगी, आंगनबाड़ी में जितना काम होता होगा वो सभी आईसीडीएस। तो आइए थोड़ा आईसीडीएस के तहत इन योजनाओं पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं, आपकी समझ बढ़ाते हैं। तो पहली योजना आंगनबाड़ी सेवा योजना है। ठीक, आंगनबाड़ी सेवा योजना के, के लिए कहा जाता है कि यह बचपन की देखभाल और विकास के लिए भारत का बहुत ही अनूठा कार्यक्रम है, बड़ा ही अनूठा कार्यक्रम। लक्ष्य ही है इस आंगनबाड़ी का कि बचपन की देखभाल करना, विकास करना, और इसके लिए यह छह सेवाओं का एक पैकेज प्रदान करता है। यानी आंगनबाड़ी के तहत बचपन के विकास के लिए सिक्स सर्विस दी जाती है, छह सेवाएं दी जाती है। यूपीएससी प्री में पूछता है इनमें से कौन कौन दी जाती है, मेंस में भी इससे पूछती है। इन छह सेवाओं में शामिल है, याद कीजिएगा, पूरक पोषण, दूसरा स्कूल पूर्व अनौपचारिक शिक्षा, तीसरा पोषण और स्वास्थ्य शिक्षा, चौथा टीकाकरण, पांचवा स्वास्थ्य जांच और छठवां रेफरल सेवाएं। मतलब इनके बाद भी किसी अन्य सेवा की जरूरत पड़ेगी तो आंगनबाड़ी उसको रेफर करेगी, अन्य विभागों से संपर्क करेगी।
पूरक पोषण, पूरक पोषण से यहां तात्पर्य है कि देश के अलग-अलग हिस्सों में जहां-जहां कुपोषण की जैसी भी स्थितियां हों उनसे लड़ना और देश के हर बच्चों तक पोषण युक्त भोजन ले जाना। इसमें पूरक पोषण में कई जगह टेक होम राशन है, यानी आंगनबाड़ी से आप राशन उठा सकते हैं, घर में बना के खा सकते हैं। कई जगह आंगनबाड़ी में ही गर्म पका हुआ भोजन मिलता है। कई जगह सुबह का नाश्ता शामिल होता है। कई जगह बिस्किट मिलते हैं, पंजीरी मिलती है, दलिया मिलती है। ये सब पूरक पोषण कहे जाते हैं। पूरक पोषण इसलिए कहे जाते हैं क्योंकि जो आंगनबाड़ियों में आपको पंजीरी मिलती है, दलिया मिलती है, पका पकाया भोजन मिलता है, उसमें इस चीज को सुनिश्चित करने के लिए कि पर्याप्त कोशिश की जाती है कि बच्चों के स्वास्थ्य के विकास के लिए जितने पोषक तत्वों की जरूरत हो वो सब रहे। यह पूरक पोषण में आता है। आंगनबाड़ियों में देखता होगा आपको, आंगनबाड़ी केंद्र का एक फोटो भी मैंने लगाया है, ये माता जी बना रही है, देखो बच्चा सब बैठे हुए एकदम कुकर देख रहे हैं। साथ साथ आंगनबाड़ियों में अक्षर ज्ञान भी कराया जाता है। आजकल तो खिलौने भेज, भेजे जाते हैं, एप्पल रहेगा उस पर ए लिखा रहेगा, बच्चा तुरंत देख के समझेगा अच्छा एप्पल मतलब से, बॉल रहेगा उस पर बी लिखा रहेगा। देखते होंगे तमाम प्रकार के वो लकड़ी से जोड़ने घटाने वाले भी तमाम चीजें, खिलौने इत्यादि भेजे जाते हैं स्कूलों में, ताकि बच्चा स्कूल जाने से पहले अक्षर ज्ञान कर ले, ताकि जब स्कूल भेजा जाए तो वो बहुत डरे ना। साथ साथ आंगनबाड़ियों में विशेष करके माताओं को पोषण और स्वास्थ्य से संबंधित शिक्षा दी जाती है। आंगनबाड़ी टीकाकरण के केंद्र हैं। आंगनबाड़ियों ने गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण में इस राष्ट्र में बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। इसके लिए हर आंगनबाड़ी माता को मेरा प्रणाम है। हमारा देश जो 100% टीकाकरण की ओर बढ़ा, इसमें इन आंगनबाड़ियों की बहुत बड़ी भूमिका है। वैक्सीनेशन को लेकर के हर गर्भवती महिला तक, हर गर्भवती माता तक, हर बच्चे तक जो टीका गया है उसमें इस आंगनबाड़ियों ने बड़ा रोल। तो टीकाकरण में का केंद्र भी होता है ये आंगनबाड़ी, साथ ही साथ स्वास्थ्य जांच भी होती है बच्चों की। समय समय पर उनकी लंबाई नापी जाती है, उनका वजन मापा जाता है। आजकल तो मापा जा रहा है, लंबाई मापी जा रही है, वजन मापा जा रहा है, और अन्य रेफरल सेवाएं इन आंगनबाड़ियों में उपलब्ध कराई जाती हैं। जो हमारा बजट 2022-23 था, उसमें वित्त मंत्री ने आंगनबाड़ियों को विशेष नजरिए से देखा था।
और बजट 2022-23 में आंगनबाड़ियों के आधुनिकीकरण के लिए एक योजना चलाई गई थी जिसे सक्षम आंगनबाड़ी नाम दिया गया था। और इस सक्षम आंगनबाड़ी के तहत देश भर की आंगनबाड़ियों का क्रमशः आधुनिकीकरण किया जा रहा है। तो ये रही आंगनबाड़ी योजना। दूसरा है प्रधानमंत्री मातृवंदन योजना। इस प्रधानमंत्री मातृवंदन योजना के तहत जो जन्म देने वाली माताएं हैं उनको कैश दिया जाता है, लाभ दिया जाता है। ये जो कैश दिया जाता है पांच हजार रुपये, ये तीन किस्तों में दिए जाते हैं। साथ साथ एक हजार रुपया इसी के साथ एक अन्य योजना के तहत दिया जाता है जिसे हम जननी सुरक्षा योजना कहते हैं। यानी कुल मिला जुला करके कितना मिलता है? छह हजार रुपये तीन किस्त। ये कैश क्यों दिया जाता है? कैश दो वजह से दिया जाता है कि जब हम कैश देंगे तो हमारी देश में संस्थागत प्रसव बढ़ेगा, अर्थात महिलाएं अपने बच्चों को जन्म देने सरकारी अस्पतालों में आएंगी, ये कैश मिलेगा। और जब सरकारी अस्पतालों में आएंगी तो मातृ मृत्यु दर कम होगी, क्योंकि जब घर में बच्चे को जन्म दिया जाता है तो वहां माता की मौत होती है। मेरे कहने का मतलब नहीं सभी माता की मौत होती है, लेकिन भारत में जो मातृ मृत्यु दर अधिक रही है उसकी एक वजह रही है बच्चे को घर में ही जन्म देना। जब अस्पताल माता जाएगी तो माता का जीवन सुरक्षित होगा, साथ साथ बच्चे का भी जीवन, उसको टीकाकरण लगेगा, वैक्सीनेशन लगेगा। इसीलिए कैश की बात कही गई। साथ साथ इसका एक और पहलू है, बच्चे के जन्म के कुछ समय तक बाद तक भी और बच्चे के जन्म के कुछ समय पहले तक भी माता को आराम की बड़ी जरूरत होती है। लेकिन तमाम गरीब माताएं हैं जो बच्चे का जन्म हुआ उसके पांच दिन बाद ही काम पर चली जाती है। क्या करें, गरीबी जो ना करे। सरकार कहती है अगर इसको हम कुछ पैसा देंगे तो ये कुछ दिन काम पर नहीं जाएंगी, आराम करेंगी, साथ साथ उससे ढेर सारे पोषक पदार्थ खरीदेंगी और खाएंगी। और सच में इन योजनाओं ने रंग दिखाया है। ये महज छह हजार रुपये की रकम ने भारत में मृत्यु दर को गिराया है, हमारी जननियों को सुरक्षा दी है, बाल मृत्यु दर को भी है। तो आईसीडीएस के तहत दूसरी योजना है प्रधानमंत्री मातृवंदन मातृवंदन योजना। तीसरी योजना है राष्ट्रीय क्रेच, ये क्रेच लिखा है, राष्ट्रीय क्रेच या शिशुगृह योजना।
इसके तहत क्या होता है कि जो हमारी कामकाजी महिलाएं हैं, ठीक, जिनके बच्चे अभी छह माह से लेकर के छह वर्ष तक हैं, अब वो काम पर तो जाएंगी तो बच्चे का देखभाल कौन करेगा? तो सरकार कहती है कि जहां जहां ऐसे प्रोजेक्ट चल रहे हों, जहां ऐसी कामकाजी महिलाओं की संख्या में अधिकता हो, उस उस हर प्रोजेक्ट की यह जिम्मेदारी है कि वह क्रेच स्थापित करे। और साथ साथ यह भी कहा गया है कि ऐसे ऐसे एरियो में जहां जहां कामकाजी महिलाओं की संख्या अधिक है, वहां सरकार खुद आगे बढ़ करके आंगनबाड़ी में ही, आंगनबाड़ी के बगल में या कहीं आगे चल करके जा करके इसी आईसीडीएस के तहत शिशु गृह स्थापित करेगी, क्रेच स्थापित करेगी। इस शिशु गृहों में जो बच्चे होते हैं छह वर्ष के लिए, छह छह महीने से छह साल तक के लिए, उनको दिन भर देखभाल की सुविधा दी जाती है। माता बच्चा वहां दे दे करके काम पर चली जाती है, वहां लोग बच्चे की देखभाल करते हैं। यह जो शिशु गृह है यह महीने में 26 दिन और प्रतिदिन साढ़े सात घंटे के लिए खुला रहता है, चार दिन तो छुट्टी ही रहती है। अब इन शिशु गृहों में सिर्फ ऐसा नहीं है कि बच्चा देख चले गए तो उस बच्चे को सुलाया जाएगा, उस बच्चे को पूरक पोषण दिया जाएगा, यानी खाने पीने की चीजें दी जाएगी, उस बच्चे को वहीं पर प्रारंभिक चाइल्ड केयर शिक्षा भी दी जाएगी, स्वास्थ्य शिक्षा भी दी जाएगी और बच्चे के लिए सोने की सुविधा रहेगी ताकि ये बच्चा सब खेल कूद करके सो पाए। ये क्रेच की ही एक तस्वीर है, खेले कूदे खाए और जब मन करे सो जाए। यह है राष्ट्रीय क्रेच या शिशुगृह योजना। साथ साथ इस आईसीडीएस में जो चौथी योजना है यह किशोरियों के लिए योजना है। विशेष करके फोकस किया गया है 11 से 14 वर्ष की आयु वर्ग में कि बच्चियों में, और ध्यान रखा गया है कि 11 से 14 वर्ष की बच्चियों को कुछ विशेष पोषण की जरूरत होती है, तो उन्हें आईसीडीएस के तहत विशेष पोषण उपलब्ध कराया जाता है। आप कहोगे विशेष पोषण में उपलब्ध करा क्या कराया जाता है? तो इस विशेष पोषण प्रोग्राम में इन बच्चियों को आयरन के टैबलेट उपलब्ध कराए जाते हैं, जिसे कहा जाता है आयरन और फोलिक एसिड पूरकता प्रदान करना। दरअसल हमारे देश में बच्चियों में आयरन की कमी बहुत देखी गई है। हमारे देश को कंट्री ऑफ एनीमिया कहा जाने लगा है। हमारी बच्चियों में आयरन की कमी बहुत है और उस कमी के कारण उन्हें एनीमिया हो जा रहा है। तो कहा गया है कि उन्हें एनीमिया मुक्त करना है, बच्चियों को टेस्ट करना है, आयरन फोलिक एसिड पूरकता प्रदान करना है, बच्चियों की किशोरियों की स्वास्थ्य जांच करना है, उन्हें भी रेफरल सेवा देना है, मतलब अगर जरूरत है तो उन्हें बड़े के अस्पतालों तक ले जाना है। इन बच्चियों को स्वास्थ्य एवं पोषण जागरूकता देना है और साथ साथ जो किशोरियां किसी कारण से स्कूल छोड़ चुकी है, इन्हें मना करके दोबारा स्कूल में ले आकर के शामिल करना है ताकि इनकी पढ़ाई लिखाई आगे कंटिन्यू हो सके। इसके साथ साथ आईसीडीएस में एक बाल संरक्षण योजना भी चलती है। यह जो बाल संरक्षण योजना बड़ी मानवीय योजना है। इस बाल संरक्षण योजना में का उद्देश्य है कि कठिन परिस्थितियों में जो बच्चे रह रहे हैं उनका कल्याण किया जाए। कई जगह बच्चे तस्करी के शिकार हैं, कई जगह बच्चे सड़कों पर भीख मांगते हैं, कई जगह बच्चे अनाथ हो गए हैं, कई जगह प्राकृतिक आपदाएं आ, आ जाती हैं, बच्चे प्रभावित हो जाते हैं। तो ऐसे बच्चे जिनका कोई नहीं है, देश कहता है हम हैं ना। तो ऐसे बच्चों को इस बाल संरक्षण योजना के तहत बाल शिशु गृहों में लाया जाता है। उनके खाने पीने, स्वास्थ्य, पढ़ाई लिखाई की पूरी व्यवस्था की जाती है। क्योंकि किसी प्राकृतिक आपदा, गरीबी या कोई भी बच्चा जब अकेला होता है, अनाथ होता है, उस समय इस बात की पर्याप्त संभावना होती है कि समाज के राक्षस उसके बचपन का दुरुपयोग कर लेंगे, उसका शोषण कर लेंगे, उसकी उपेक्षा की जाएगी। इसलिए राष्ट्र कहता है कि हम अपने आईसीडीएस के तहत बाल संरक्षण योजना लेकर के आए हैं और अपने बच्चों को हर किस्म के दुरुपयोग, उपेक्षा और शोषण से बचाएंगे। तो ऐसे बच्चे जिन जो एकदम हाशिए पर खड़े हैं, किनारे पर खड़े हैं, गरीबी पर खड़े हैं, उनको शोषण से बचाने के लिए बाल संरक्षण योजना लाई। ये है आईसीडीएस की पहली योजना। इसके अलावा आईसीडीएस के साथ जो छठी योजना लाई गई है, इसे नाम दिया गया है पोषण अभियान। हमने एक पोषण अभियानों की तस्वीर भी लगाई है। ठीक, किशोरियों का पोषण देना है, देखो साइकिल चला रही है, यह गर्भवती माँ है, गर्भवती माता को पोषण देना है, बच्चे को दूध पिलाती महिलाओं को पोषण देना है और इस बच्चे को पोषण देना है। और यही है पोषण अभियान। यानी पोषण अभियान कहता है कि हम इन सब के पोषण के लिए एक साथ काम करें। तो पोषण अभियान में छोटे बच्चों में कुपोषण, अल्पपोषण और एनीमिया को कम करना लक्ष्य है पोषण अभियान का। <coughs> पहला लक्ष्य है कि छोटे बच्चों में कुपोषण, अल्पपोषण, एनीमिया को कम करना, छोटा बच्चा वाला काम हो गया। दूसरा उद्देश्य है किशोर लड़कियों, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं के पोषण पर ध्यान देना। देखो पूरा चक्र हो गया।
बच्चों में विशेष करके स्टंटिंग, अल्पपोषण और एनीमिया तथा जन्म के समय जो कम वजन की शिकायत बच्चों में आ रही है, इनको भी दूर करने के लिए पोषण अभियान चलाए जा रहे हैं। और ये सारे छह प्रोग्राम मिलकर के क्या कहलाते हैं? समन्वित बाल विकास सेवाएं। इन्हीं समन्वित बाल विकास, समझना, एक तरफ सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से सब तक राशन अनाज पहुंचाया जा रहा है। हमने कहा खाद्य सुरक्षा का पहला आयाम क्या है? खाद्य सुरक्षा का में जो योजनाएं हैं वो क्या है? पहला है पीडीएस, पढ़ा चुका हूं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत सबको अनाज पहुंचाया जा रहा है। बीपीएल को अनाज पहुंचाया जा रहा है, अंत्योदय कार्ड वालों को अनाज पहुंचाया जा रहा है, प्रधानमंत्री अन्न कल्याण योजना के तहत अनाज पहुंचाया जा रहा है। लेकिन देश सिर्फ थाली में रोटी चावल दाल देकर ही संतुष्ट नहीं। देश कहता है कि हमारी खाद्य सुरक्षा सिर्फ इतनी ही नहीं है। देश कहता है हम अपनी खाद्य सुरक्षा के तहत सबको अनाज दिला, दिलाएंगे। इसके अलावा हम इस देश के गर्भवती माताओं, दूध पिलाती माताओं, छोटे बच्चे छः साल तक के लिए और अपनी किशोर बच्चियों पर विशेष ध्यान। इस यह भी खाद्य सुरक्षा के ही अंतर्गत आता है, यह भी खाद्य सुरक्षा का ही पहलू है। तो दूसरा काम आईसीडी। फिर उन्नीस सौ पंचानवे में खाद्य सुरक्षा को आगे बढ़ाया गया और एमडीएम लाया गया। आप गौर से देखिएगा, जीरो से छह साल तक के बच्चे को भोजन कहां मिल रहा है? आंगनवाड़ी में। पोषण युक्त भोजन कहां मिल रहा है? आंगनवाड़ी। लेकिन जब छह साल का बच्चा हो जाएगा तो आंगनवाड़ी से निकलेगा, कहां जाएगा? प्राइमरी स्कूल में। तो अगर प्राइमरी स्कूल में हम उसको पोषण युक्त भोजन नहीं देंगे तो क्या उसके पोषण पूरा हो पाएगा? नहीं। इसलिए कहा गया कि जब छः साल का बच्चा प्राइमरी स्कूल में जाएगा और प्राइमरी और मिडिल स्कूल में वह चौदह साल तक रहेगा, वहाँ भी तो उसको उसकी खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करनी होगी। तो वहाँ उसकी खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए लाया गया MDM, mid day meal programme. तो खाद्य सुरक्षा के अंतर्गत जो तीसरा है उसे कहते हैं मिड डे मील, मध्याह्न भोजन योजना। आप लोगों ने देखा भी होगा, सुना भी होगा, ठीक। तो आइए बात करते हैं मिड डे मील की। मिड डे मील उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया और कहा गया कि प्राथमिक शिक्षा के साथ साथ हम पोषण सहायता को भी जोड़ देंगे। यानी यूं कहिए कि यह प्राथमिक शिक्षा के लिए एक प्रकार का पोषण सहायता उपलब्ध कराने का नेशनल प्रोग्राम है, राष्ट्रीय प्रोग्राम।
इसे उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया कि बच्चा जो स्कूल में आए तो स्कूल में जितनी जरूरी इसे पढ़ाई लिखाई है उतना ही जरूरी इसका पोषण भी है। क्या पता ये गरीब का बच्चा हो, उसके घर में अनाज हो, भोजन मिलता हो, लेकिन पोषक युक्त भोजन ना मिलता हो। तो देश ने कहा हम अपने बच्चे को छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि विश्व गुरु भारत का मतलब यह नहीं है कि हम मंगल और चांद पर जाएं, सिर्फ ये नहीं। विश्व गुरु भारत का मतलब है कि हम मंगल पर भी जाएं, हम चांद पर भी जाएं, किसी टनल और सुरंग में हमारे मजदूर फंस जाएं तो उसे भी निकाल करके ले आए। विश्व गुरु भारत का मतलब यह है कि हम समुद्र की गहराइयों पर जाएं, तो साथ-साथ विश्व गुरु भारत का सबसे बड़ा मतलब यह भी है कि हर बच्चा स्वस्थ हो, तन से मन से। प्राइमरी स्कूल में जाएगा, बेहतर पढ़ाएंगे, मन से स्वस्थ होगा, पोषण युक्त भोजन देंगे तो तन से स्वस्थ। तो पोषण और प्राथमिक शिक्षा को आपस में मिला दिया गया है। शिक्षा और स्वास्थ्य एक सिक्के के दो पहलू हैं, दोनों पर एक साथ काम करना हो। स्कूलों में सिर्फ शिक्षा थी, स्वास्थ्य नहीं था। मिड डे मील ला करके स्वास्थ्य और शिक्षा को आपस में मिला दिया। तो इस मिड डे मील का उद्देश्य है कि विद्यालयों में नामांकन को बढ़ाया जाए, उपस्थिति में सुधार किया जाए, बच्चों को बढ़िया बढ़िया खाना खिलाएंगे, टेस्टी टेस्टी, तो नामांकन भी बढ़ेगा, उपस्थिति में भी सुधार होगा। साथ साथ विद्यालय छोड़ने वाले बच्चों की संख्या में भी कमी आएगी एवं बच्चों की पोषण स्थितियों में भी सुधार आएगा। पहले जब उन्नीस सौ पंचानवे में मिड डे मील लाया गया तो क्लास वन से क्लास फिफ्थ तक के ही बच्चों का था, यानी पहली कक्षा से लेकर के पांचवी कक्षा तक के बच्चों को ही मिड डे मील उपलब्ध था। तो छठी, सातवीं, आठवीं वाले लड़ाई तो करते होंगे। इसलिए 2008-9 में देश ने कहा कि अब हम इसको पहली कक्षा से आठवीं कक्षा तक के बच्चे को इस योजना में शामिल कर देते हैं, यानी अब पहली से आठवीं कक्षा तक के बच्चे योजना में शामिल हैं। वर्तमान स्थिति यह है कि देश भर के जितने प्राथमिक विद्यालय हैं, सरकारी विद्यालय की मैं बात कर रहा हूं, और जितने भी शिक्षा गारंटी केंद्र हैं उन सब पर मिड डे मील उपलब्ध है। प्राथमिक विद्यालयों में जो मिड डे मील दिया जाता है उसमें अनिवार्य शर्त होती है कि 300 कैलोरी भोजन होना चाहिए और 8 से 10 ग्राम प्रोटीन होना चाहिए। वहां उच्च प्राथमिक विद्यालयों में तो भोजन दिया जाता है उसकी अनिवार्य शर्त होती है कि 700 कैलोरी उसमें ऊर्जा होनी चाहिए और 20 ग्राम प्रोटीन होना चाहिए। यह है हमारा मिड डे मील। समझ में आ गई बात? मिड डे मील पोषण, स्वास्थ्य और शिक्षा तीनों को मिला। और एक, एक ऐसे बच्चों की कल्पना करता है जो बचपन से जब किशोरावस्था की ओर बढ़ेंगे, शिक्षित भी होंगे, स्वास्थ्य भी बेहतर होगा, पोषण की स्थिति बेहतर होगी, बेहतर तन और बेहतर मन लेकर के स्कूलों में जाएंगे। तो तीसरा है खाद्य सुरक्षा का जो तीसरा आयाम है वो है मिड डे मील। और चौथा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। तो आइए बात करते हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम एक बहुत बड़ा सोच में परिवर्तन है, क्योंकि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से पहले खाद्य सुरक्षा कल्याण के मापदंडों पर थी, यानी राष्ट्र की यह जिम्मेदारी थी नागरिकों का कल्याण करना, और राष्ट्र की अगर जिम्मेदारी है नागरिकों का कल्याण करना तो उसे नागरिकों को खाद्य सुरक्षा उपलब्ध करानी होगी। लेकिन राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम ने इस कल्याण आधारित दृष्टिकोण को अधिकार आधारित दृष्टिकोण की ओर शिफ्ट कर दिया। बात सिर्फ अनाज वितरण की नहीं है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम ने कह दिया कि भारत में जन्म लेने वाले हर नागरिक का यह अधिकार है कि उसे खाद्य सुरक्षा मिलनी चाहिए। नागरिक सीना ठोक के खड़ा होता है और कहता है सरकारों से, कोई दया धर्म नहीं कर रहे हो, राइट है हमारा, और ये राइट हमें हमारी डेमोक्रेसी ने दिया है, हमारे पार्लियामेंट। यानी सोचो संकेत कितने बड़े हैं। और जब इस संकेत की तुलना करो, 1950 से 60 का दौर था, यूरोप में अमेरिका में जब हॉलीवुड का सिनेमा चलता था तो बीच में विज्ञापन आता था और वहां किसी अंग्रेज छोकरे छोकरी को ऐसे ब्रेड फेंकते हुए दिखाया जाता था और स्लोगन लिख दिया जाता था कि आप अपने अन्न को बर्बाद मत कीजिए, इससे भारत में किसी एक का पेट भर सकता। यह मदद कम तमाचा अधिक थी, एक राष्ट्रीय अपमान था। आज वही देश 2013 में खड़ा होकर के अपने हर नागरिक से कहता है, भारत भूमि में जन्म लिया है, भारत के नागरिक हो तो यह राष्ट्र तुमको राइट देता है, तुम्हारे थाली में अन्न की कमी नहीं होगी, पेट भरना राष्ट्र की जिम्मेदारी है। यह जो अधिकार आधारित दृष्टिकोण की ओर शिफ्टिंग है ना, इसने खाद्य सुरक्षा को मजबूत बनाया। तो आइए देखते हैं क्या कहता है नेशनल food security एक्ट 2013। खाद्य सुरक्षा का आखिरी पायदान है।
तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 की ओर हम बढ़ते हैं। पीडीएस में भी एक बार इसको हमने पढ़ाया था, वहां भी इसको पढ़ना था, यहां भी है। तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013, यह अधिनियम भारत में खाद्य सुरक्षा को कल्याण आधारित दृष्टिकोण की जगह अधिकार आधारित दृष्टिकोण की ओर शिफ्ट करता है। थीम में परिवर्तन है। और साथ साथ इस खाद्य सुरक्षा के माध्यम से महिला सशक्तिकरण को भी बढ़ावा दिया जा रहा है, हमारी महिला को और मजबूत किया जा रहा है। आप कहोगे कैसे? तो खाद्य, इस राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत जो राशन कार्ड दिया जाता है वह राशन कार्ड पुरुष के नाम पर नहीं होता है, वह राशन कार्ड परिवार की सबसे बड़ी महिला के नाम पर होता है। और याद रखना, इस food security एक्ट ने भारत में जो पितृसत्तावादी समाज था उसको इतनी बड़ी ठोकर दी है, इसका मूल्यांकन इतिहास का। पितृसत्तावादी समाज कहता है कि परिवार का मुखिया पुरुष होगा। नेशनल food security एक्ट 2013 कहता है ना ना महिला होगी, क्योंकि राशन कार्ड में परिवार का मुखिया महिला को माना गया है। और बड़ा महत्व है इस राशन कार्ड का, यानी ऑन पेपर अब भारत में परिवार की मुखिया कौन है? परिवार की महिला। तो महिला सशक्तिकरण पर भी काफी ध्यान रखा गया है। अगर इसकी विशेषताओं की बात करें तो लक्ष्य यह है कि 75% ग्रामीण जनसंख्या और 50% शहरी जनसंख्या को TDPS, target public distribution distribution system, याद करो पिछली क्लास में बताया था, टीडीपीएस के तहत सब्सिडी वाले खाद्यान्न को प्राप्त करने का हकदार होगी। यानी कहा गया है कि आने वाले दिनों में हम अपनी 75% ग्रामीण जनसंख्या को और 50% शहरी जनसंख्या को और दे भी रहे हैं। हम जो टीडीपीएस है, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली, याद करो बढ़ाया, उसके तहत हम भारत के गांवों की 75% ग्रामीण जनसंख्या को और शहरों की 50% ग्रामीण जनसंख्या को अनाज उपलब्ध कराएंगे। कैसे अनाज? सब्सिडी वाले अनाज। और इस अधिनियम में व्यक्तिगत पात्रता का प्रावधान किया गया है, यानी जो अनाज उपलब्ध कराएंगे वह हम परिवार के आधार पर नहीं, व्यक्ति के आधार पर प्रदान कराएंगे। मतलब परिवार की मुखिया तो महिला होगी, लेकिन जिस परिवार में पांच सदस्य होंगे उन्हें पांच सदस्यों के हिसाब से अनाज उपलब्ध कराएंगे, जिसमें आठ सदस्य होंगे उसमें आठ सदस्यों के हिसाब से अनाज उपलब्ध कराएंगे। और कहा गया है कि, कि प्रति व्यक्ति, परिवार के प्रति सदस्य के पांच किलोग्राम गेहूं या पांच किलोग्राम चावल या पांच किलो मोटा अनाज दिया जाएगा। मान लो किसी परिवार में आठ लोग हैं तो उसे चालीस किलो मिलेगा, किसी में पांच लोग हैं पच्चीस किलो मिलेगा। और जो रेट रहेगा उसमें दो रुपये किलो गेहूं रहेगा, तीन रुपये किलो चावल रहेगा और एक रुपये किलो मोटा अनाज रहेगा। ठीक, इसमें कहा गया कि दो रुपये किलो गेहूं, तीन रुपये किलो चावल और एक रुपये किलो मोटा अनाज रहेगा। यह एक प्रतीकात्मक दर है। आप खुद सोचिए ना, दो रुपये किलो गेहूं कौन महंगा है, तीन रुपये किलो चावल कौन महंगा है, एक रुपया किलो मोटा अनाज कौन महंगा है। प्रतीकात्मक है, ये प्रदान किया जाएगा। ये राइट हो गया, अधिकार हो गया, ये तो अधिकार हो गया, हर नागरिक का अधिकार हो गया। इसके अलावा, इस अधिकार के अलावा भी कहा जा रहा है कि अंत्योदय अन्न योजना के तहत जो पैंतीस किलोग्राम अनाज पहले मिल रहा था वो भी मिलता रहेगा। याद कीजिए अंत्योदय अन्न योजना, हमने अंत्योदय का कॉन्सेप्ट भी बताया हुआ है पिछले वीडियो में। साथ साथ इस राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में यह भी कहा गया कि छह महीने से लेकर के छह वर्ष तक के बच्चों को आंगनवाड़ी केंद्रों पर आयु के अनुसार भोजन दिया जाएगा और जो निःशुल्क भोजन दिया जाएगा उस भोजन की आंगनवाड़ी केंद्रों पर जो अनाज सप्लाई होगी वह भी राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत ही होगी। छह से चौदह वर्ष के बच्चों को जो विद्यालयों में मध्याह्न भोजन दिया जाएगा तो उसके लिए अनाज कहां से जाएगा? उसके लिए भी अनाज नेशनल food security एक्ट के तहत ही दिया जाएगा। यानी छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को जो मिड डे मील दिया जा रहा है उसे भी नेशनल food security एक्ट में शामिल कर लिया गया है, वह भी नेशनल food security एक्ट के तहत बच्चों का अधिकार बन गया है। जो आंगनबाड़ियों में जीरो से छह साल तक के बच्चों को भोजन दिया जा रहा है, गर्म भोजन, पका हुआ भोजन, वह भी नेशनल food security एक्ट के तहत बच्चों का अधिकार हो गया है। साथ साथ इस एक्ट में कहा गया है कि प्रत्येक गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को बच्चे के जन्म के छह महीने तक, यानी प्रेगनेंसी के छह महीने और ब-, बच्चा का जन्म हो गया उसके बाद से छह महीने, यानी एक साल तक उस माता को निःशुल्क भोजन प्रदान किया जाएगा। इस एक साल को समझना, कहा गया है कि प्रेगनेंसी के छह महीने, यानी जब माता प्रेग्नेंट है वो छह महीना और बच्चे का जिस दिन जन्म होगा उसके बाद के एक छह महीना, तो एक साल हो गया ना, उस माता को निःशुल्क भोजन आंगनबाड़ी में प्रदान किया जाएगा। यह भी हर माता का अधिकार हो गया है, यह भी नेशनल food security एक्ट के तहत दे दिया गया है। साथ साथ माताओं को किस्तों में छह हजार रुपये का मातृत्व लाभ भी मिलेगा। अस्पतालों में बच्चों को जन्म देंगी तो मातृत्व लाभ मिलेगा, ये भी food security एक्ट में शामिल किया गया है। इसके अलावा कहा गया है कि एक खाद्य आयोग की स्थापना की जाएगी, हर राज्य करेगा, एक फूड कमीशन की स्थापना करेगा जिसमें एक अध्यक्ष होगा, पांच सदस्य होंगे और एक सचिव होगा। साथ साथ यह भी तय किया गया है कि ये जो लोग होंगे इनमें से कम से कम दो महिलाएं होंगी और एक सदस्य एससी एसटी समुदाय से लेना अनिवार्य होगा। दो महिलाएं होंगी, एक सदस्य एससी एसटी से लेना हो अनिवार्य होगा। इस प्रकार संपूर्ण होती है दुनिया की सबसे बड़ी खाद्य सुरक्षा जिसे भारत उपलब्ध करा रहा है, जिसकी शुरुआत पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से हुई थी। वही सार्वजनिक वितरण प्रणाली आगे बढ़ करके आईसीडीएस का सपोर्ट की, फिर आईसीडीएस से हम आगे बढ़े, मिड डे मील पर आए और उससे आगे बढ़े हम नेशनल food security एक्ट 2013 पर आए। आज यही चार चीज़ें भारत की खाद्य सुरक्षा को एक मुकम्मल आयाम दे रही हैं, मुकम्मल रूप दे रही हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप भारत की खाद्य सुरक्षा को पूर्णतः समझ गए होंगे, तैयार हो गया होगा। कॉन्सेप्ट ने अगर नया रूप ले लिया है तो मुझे ज़रूर सूचित कीजिएगा। फिर अगली क्लास में नेक्स्ट टॉपिक पर वीडियो लेकर आएंगे। तब तक जय हिंद, नमस्कार।